आज मैं आपके साथ शेर करूंगी बहुत ही जटपट तयार होने वाला शेरबत हलो फ्रेंट्स गावरान तड़ का रेसिपी जमें मैं वर्ष है हो जे मेरे चानल पर आप सब का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ चले फ्रेंट फिर इस शर्बत की रेसिपी देखते हैं यहाँ पर जो मैंने शर्बत बनाया है ना वो मैंने मोसंबी से बनाया है यहाँ पर मैंने छोटी छोटी तीन मोसंबी ली है तो मोसंबी का छिलका निकाल कर मैंने मोसंबी ले ली है तो अब यह मोसंबी को हमें मिक्सी के जार में डाल लेना है, हमें यहापे छोटा वाला ही मिक्सी का जार लेना है, यहापे मैंने मिक्सी के जार में मोसंबी डाल दी है, तो मोसंबी डालने के बाद इसमें हम डालने वाले हैं शुगर, तो पूरे शर्बत में जितनी शुगर बनाने वाली हूँ तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे यह शुगर डाल दी है तो यहाँ पे ना हमें इसको पीस के ले लेना है यहाँ पे ना मैंने आच्छे से मुसंबी और शुगर को पीस लेया है आप जो हमने यह पीस कर बैटर तायर कर लिया है इसको एक चालनी में डा आच्चे से उसको छान ले लेना है, तो यहाँ पेना मैंने आच्चे से सब बैटर हमारा मुसंबी का छान लिया है, आप देख सकते हो, तो आप इसमें हमने डालना है पानी, तो जितने गिला शर्बत बनाना है उतने गिला साब गीन के इसमें पानी याड कर लीजगा तो पानी डालने से पहले इसमें मैंने थोड़ा नमक भी डाल दिया था तो नमक से शर्बत में बहुत अच्छी टेस्ट आती है, आगर आपको इसमें चाट मसाला भी डालना है तो डाल सकते हो, और एक बात, जो मैंने ना मोसंबी ली थी, वो मेरे खटी मोसंबी थी, एकदम मीठी नहीं थी, और आगर आपकी मोसंबी आकर बहुत जादा मीठी है, उसमें खटास थोड़ी भी नहीं है, तो आप हलका निम्बू का जूस भी इसमें डाल सकते हो, आदा निम्बू निचोड़के, तो यहाँ पे मैंने इसमें पानी डाल दिया है, पानी डालने के बाद ना हम इसमें डालेंगे, मैंने इसमें डालने के लिए ना सबजा को भ मार्केट में मिल जाता है कौन से भी किरना स्टोर पर यह सबजा आपको मिल जाएगा तो यहां पर हम दो तीन चमच सब्जा डाल लेते हैं सब्जा बहुत जादा हिल्दी होता है और बहुत थंडा भी होता है अब ना हमारा शर्बत मार्केट जैसा दिखे इसलिए ना आफ जरूरत ने कूंकि पहले से ही इसमें कलर आचुका है अगर डालना हो तो डाले नहीं तो कोई बात नहीं try अप्शlike हो तो डालें नहीं डालेंगे तो भी चलेगा साथ ही में इसमें हम डालेंगे बर्फ के टुकड़े तो बर्फ के टुकड़े डालने के बाद आच्छे से एक बार आप शर्बत हम मिक्स कर लेते हैं और यहाँ पे यह थंडगार हमारा शर्बत पीने के लिए आप तयार हो अभी इस चर्वत को देखने में वे आच्छा दिखने के लिए और ज्यादा ⁧ पीने के पार टेस्टी लगने के लिए इस में हम डालेंगे टर्वुज यहां पर मैंने टर्वुज के छोटे छोटे पीस कटकर के लिए हैं और वह डालेंगे क्योंकि घटा-मीटा दर्बुच मतलब घटा-मीटा शर्बत बहुत आच्या लगता है पीने में और तर्बुच के जब पीस आते हैं ना मुह में तो और आच्या लगता है क्योंकि हमारा ये मुसंबी का शर्बत हलका खटा है और साथ में उसमें टर्बुच दाले तो दोनों का कॉम्मिनेशन बहुत आच्छा लगता है तो यहाँ पे हम निकाल लेते हमारा शर्बत ग्लास में देखे देखने में कितना मस दिख रहा है मारकेट से भी आच्छा दिख रहा है कि नए दिख रहा देखे और बनाने का तरीका बहुत सिंपल है आगर आपके घर में दो-तिन मुसंबी है तो आप दो-तिन मुसंबी में आगर आपके घर में आचनक महमान आए तो दस बारा ग्लास आप इस तरह का शर्बत बना कर तायार कर सकते हो दिखने में भी आच्छा दिखता है और पीने में तो बहुत जादा टेस्टी लगता है एक बार बनाएंगे तो बार बार ऐसा शर्बत बना कर पीएंगे आपको मेरी ये शर्बत की रेसिपी कैसी लगी कमेंट दोरा मुझे जरूर बताएगा अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूलेगा तो फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई